हेलो फ्रेंट्स फेलकूम अन्मा यूटूब चैनल सक्सेजिस्टिडी सागत है आपका हमारे इस यूटूब चैनल सक्सेजिस्टिडी में आज की जो वीडियो है ये वीडियो है उन सभी स्टूडेंट के लिए जिनोंने या तो आईटियाई कम्पलीट कर ली है या फिर जो रनिंग में आईटियाई कर रहे हैं तो फ्रेंट्स आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि आपको ITI का जो syllabus होता है वो syllabus आप कैसे download कर सकते हैं तो फ्रेंट्स जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ITI में अलग-अलग ट्रेडे होती है और सभी ट्रेडों का अलग-अलग syllabus होता है तो वो syllabus DGT की official website से आपको कैसे download करना है वो आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं तो चलिए फ्रेंट्स स्टार्ट करते हैं आज की अपनी वीडियो सबसे पहले आपको क्या करना है आपको Google Chrome browser या फिर अपने mobile में कोई भी browser को open कर लेना है उस browser को open करने के बाद आपको search box में type करना है DGT तो यहाँ पर मैंने DGT download DGT type कर लिया है और इस DGT को आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है इसके बाद यहाँ पर सबसे पहले आपके सामने आएगा direct rate general of training prescription महा निदेशाले तो इस पर आपको click कर देना है इस पर आप जैसे ही click करते हैं तो आपके सामने एक new webpage open हो जाएगा जिसको आपको सबसे पहले जो COVID-19 का जो poster आएगा उसको आपको close कर देना है और उसके बाद आपको यहाँ पर आगे देखना है तो यहाँ पर जब आप आगे देखते हैं तो आपके सामने जो official homepage है website है वो open हो गई है directed general of training की dgt की website यहाँ पर आपके सामने open हो गई है अब आपको क्या करना है अब आपको यहाँ पर menu और उसके सामने तीन line बनी होई है उन पर click कर देना है तो हम यहाँ पर जैसे ही click करते हैं तो यहाँ पर हमारे सामने about us, screen या program उसके बाद publication या documents, examination या useful link यह सभी आते हैं तो इसमें आपको schemes या programs पर click कर देना, plus पर click करना ह तो मैं यहाँ पर plus पर click कर देता हूँ, जैसे ही plus पर click करते हैं तो यहाँ पर वापस हमारे सामने आते हैं schemes for training, schemes for training of trainer और schemes for creation या improvement of training infrastructure और निचे है polytechnics तो इसमें आपको click करना है schemes for training पे, सबसे पहला वाला schemes for training यह उस पर click करना है, अब आपके सामने आएगा CTS, Plexi, MOU, Dual System of Training और AVTS और उसके निचे है apprentice training तो आपको जो है अगर आप ITI कर रहे हैं या फिर आपने ITI कर ली है तो आपको इस पर click करना है CTS पर, CTS का मतलब होता है craftsman training scheme तो इस CTS पर आपको click कर देना है, CTS पर आप जैसे ही click करते हैं तो आपके सामने एक new page open हो जाता है और इस new page को जैसे हम scroll करते हैं तो scroll करने पर आपके सामने CTS की सारी जानकारी या फिर information आजाती है तो इसके बाद आपको क्या करना है कि इसमें यहाँ पर देखना है list of CTS courses तो यहाँ पर list of CTS courses पर आपको click करना है और इसके बाद आपके सामने एक बार फिर से new webpage open होगा इस web page में आपको आपके सामने list है वो list आजाएगी सारे trade की कि यहाँ पर कौन-कौन सी trade है अब या तो आप इन सबी trade को इस type से scroll करके अपनी जो trade है वो trade सर्च कर सकते हैं या फिर आप इसमें यहाँ पर सबसे उपर लिखा हुआ है कि duration trade तो या फिर आपको दो साल की trade या फिर एक साल की trade में से अगर चाटना है तो हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं कि यह trade दो साल की है या फिर एक साल की तो जैसे कि मैं यहाँ पर two year पर क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पर अब क्या होगा कि हमारे सामने जितनी भी ट्रेड आईगी वो सारी ट्रेड 2 year duration की आ जाईगी तो यह सबी ट्रेड यहाँ पर 2 year duration की आ गई है अब इन में से जो भी ट्रेड अपनी हो इस ट्रेड को अपने को उस ट्रेड का syllabus हम डाउनलोड कर सकते हैं तो friends, यह syllabus कहाँ पर काम में आता है, तो यह syllabus सभी type की जो competition exams होती है, उन सभी competition exams में यह syllabus काम में आता है, जहाँ पर आपके technical subject के question पूछे जाते हैं, जैसे कि अगर आप electrician theory से ITI कर रहे हैं, तो आपके ITI के 60 या फिर 55 question जो है, वो electrician theory से आते हैं, और वो electrician theory का question का syllabus होता है, व तो इस type से आप कोई भी trade का syllabus यहाँ से download कर सकते हैं, जैसे कि मुझे यहाँ पर electrician trade का syllabus डाउनलोड करना है, तो मैं यहाँ पर electrician पर click कर देता हूँ, और यहाँ पर download पर click कर देता हूँ, तो यहाँ पर हमारा जो syllabus है, उस syllabus की PDF डाउनलोड हो रही है, और थोड़ी ही देर मे friends यहाँ पर जो syllabus है वो download हो जाएगा, और इस तरह से आप यहाँ पर देख सकते हैं, कि जो syllabus है वो syllabus यहाँ पर download हो गया है, तो friends इस type से आप यहाँ पर किसी भी trade का syllabus डाउनलोड कर सकते हैं, तो I hope friends यह वीडियो आपके लिए helpful रहा होगा, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है, तो वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक अपने दोस्तों में शेयर करें, क्योंकि friends बहुत सारे दोस्तों को syllabus की जानकारी नहीं रहती है, कि syllabus अपने को कहां से डाउनलोड करना है, किस type से अपने को पढ़ना है, तो इस syllabus के माध्यम से आप अपनी तयारी अच्छे से cover कर सकते हैं, मिलते हैं friends next video में, तब तक के लिए, bye